Solo Sikoa के आतंक का फिर शिकार बना रिडल। बेचारा लाख कोशिशें करने के बावजूद भी स्ट्रीट चैंपियन को हरा नहीं पाया। Usos ने किया अनडिस्प्यूटेड टैग टीम चैंपियनशिप जीतने का वादा। जानेंगे सारा बवाल जो ब्लड लाइन ने मचाया आज स्मैकडाउन में, तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। दोस्तों, शो के मेन इवेंट में the Usos ने एंट्री मारी। लोगों के सवालों का जवाब देते हुए Usos बोले कि रसलमेनिया में हारने के बाद उन्हें नहीं पता कि वो कैसा महसूस कर रहे हैं, लेकिन हाँ, अगले हफ्ते होने वाला undisputed tag team championship match कोई मामूली रीमैच नहीं है, बल्कि वो रसलमेनिया के मेन इवेंट का रीमैच होगा, जिसमें Usos tribal chief Roman Reigns के सम्मान के लिए एक बार फिर टैग टीम टाइटल्स जीतेंगे। अगले हफ्ते हम दोनों मिलकर केविन ओवेंस और सैमी ज़ैन को उसी तरह तोड़ेंगे जिस तरह कुछ देर बाद हमारा भाई सोलो सिकोआ उस छपरी रिडल को तोड़ेगा। फिर Usos ने ब्लड लाइन के रक्षक स्ट्रीट चैंपियन को इंट्रोड्यूस किया। इसके बाद हमें सिकोआ और रिडल के बीच एक ब्रूटल नो डिस्क्वालिफिकेशन मैच देखने मिला। मैच शुरू होने से पहले ही चप्पल चोर रिडल ने सिकोआ पे पीठ पीछे धोखे से हमला किया, लेकिन ऐसा करने के बावजूद भी ये लोमड़ा कुछ नहीं उखाड़ सका और रोमन रेंस के छोटे भाई ने इसे दे दनादन बजाना शुरू कर दिया। रिडल की तगड़ी धुलाई करने के लिए सिकोआ ने किंडो स्टिक्स और स्टील चेयर्स निकाली, लेकिन ऐसा करना उन्हीं पे भारी पड़ा, क्योंकि ओरिजिनल ब्रो ने पासा पलटकर स्ट्रीट चैंप पे लाठी चार्ज शुरू कर मारा। रिडल यहीं नहीं रुका, उसने सिकोआ पे स्टील चेयर से भी कई सारे वार किए। इसके बाद ये दोनों रिंग के बाहर जाकर लड़ने लगे, जहां रिडल ने स्ट्रीट चैंप से पिछले हफ्ते का बदला लेते हुए उन्हें अनाउंसर्स टेबल के नीचे दफना दिया। फिर शुरू हुई ब्लड लाइन की हैवानियत। अचानक Usos आकर रिडल को बमा बम कूटने लगे, लेकिन ओरिजिनल ब्रो ने उल्टा जिमी और जैकी ही धुलाई कर डाली। इतने में सोलो सिकोआ अनाउंसर्स टेबल को उठाकर खड़ा हो गया। उनकी ताकत देख रिडल डर के मारे कांपने लगा। सिकोआ ने रिडल को दबोचा और एक यूरेनागी के बाद समोअन स्पाइक देकर उन्हें पिन करके हरा दिया। मैच खत्म होने के बाद Usos ने अधमरे रिडल को टेबल पर वन डी देकर पूरी तरह तबाह कर डाला। इसलिए सोलो सिकोआ और ब्लड लाइन से पंगा ना लेने का रे बाबा। लेकिन क्या आपके हिसाब से आने वाले स्मैकडाउन में Usos एक बार फिर अनडिस्प्यूटेड टैग टीम चैंपियंस बनेंगे? कमेंट करके जरूर बताइएगा। Believe in God and thanks for watching.